गाइस क्या आपने कभी ऐरोपलेन बाला पतंग देखा है शोड़ो यारज मोसम बहुत ही अच्छा था और मैं चट पर पतंग उड़ाने के लिए था और जब मैं अपने पतंग को उड़ाता हूँ तो अचानक से ही मेरे सामने से एक ऐरोपलेन क्रोस करता है और इस एरोपलेन को देखा मेरे दिमाख में कैड़ी आता है कि क्यों ना मैं भी एक एरोपलेन वाला कैड बनाऊँ और तब क्या था मैं अपने पतंग को लेकर इसे कैंची की मतल से एरोपलेन की शेव में कट कर देता हूँ और यहां बन के त्यार हो गया हमार ऐरो प्लेन वाला पतंग अब यहां देकना बहुत यहां इंट्रेस्टिंग होगा कि हमारा पतंग ऐरो प्लेन की जैसा उड़ेगा की नहीं लेकिन वाय देकना पहले अगर आप फोन यूज करते हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो और आपका फोन कौन सी कंपनी का है कमेंड करके बताओ यह जब मैंने पतंग उड़ा है तो हमारा पतंग थोड़ा सा भी नहीं उड़ा